जोहार सभी साथियों का। अभी लगातार सारे नेताओं के इंटरव्यू आ रहे हैं, जो जो जीते हैं सब चैनल्स उनका एक एक करके अब इंटरव्यू लेंगे। तो मुख्यमंत्री जी का पहले संबोधन मैंने सुना और बहुत नपा तुला बात उन्होंने किया, बहुत अच्छी अच्छी बातें कही, रोज़गार का भी जिक्र उन्होंने किया और जो सोना झारखंड, हीरा झारखंड हम लोग बोलते हैं, वो सिर्फ कहने के लिए ना रह जाए, उन उसको धरातल पर लेकर के भी आना है। पाँच साल में बहुत मेहनत करना है, इस तरह की बातें उन्होंने की, आप लोग भी सुन सकते हैं, उनका इंटरव्यू देख सकते हैं। उम्मीद करते हैं हम लोग भी कि शायद ये सब बातें सच हो, आप काम करें। और हेमंत सोरेन से कहीं ना कहीं उम्मीद है भी, ये आदमी काम करेगा। लेकिन जो इनके एलाइज पार्टनर हैं, जिसमें कांग्रेस है और अब तो राजद चार से पाँच सीट वो जीत गई है राजद शायद, तो ये जो दो दल है ना, ये काम करने तो नहीं देंगे। ये पिछले पाँच साल का भी यही कहानी था इनका, और अभी जो पाँच साल है इसमें भी ये राजद और कांग्रेस डेफिनेटली स्पीड ब्रेकर का काम करेंगे। बाकी ऐसे हेमंत सोरेन से हम लोगों को उम्मीद है, क्योंकि वो आदमी झारखंडी है और एक्चुअल में झारखंड का भला चाहता है। लेकिन चूँकि उनकी अपनी भी सीट उतनी नहीं है कि अकेले वो सरकार चला पाए, ये गठबंधन की सरकार है, तो आप समझ ही सकते हैं मजबूरी क्या होगी। लेकिन इंटरेस्टिंग इंटरव्यू है जयराम महतो का, आप उनकी बातें भी सुनिए। बोल रहे हैं कि मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा है कि मेरा सपना पूरा होगा, इस तरह की बातें वो बोल रहे हैं। मतलब कहीं ना कहीं उनका सपना सिर्फ और सिर्फ एक था कि किसी तरीके से विधायक बनना है, और आज वो बन गए हैं। वो युवाओं को भी बोल रहे हैं कि आप भी सपना देखिए, बहुत सारे युवा सपना देखेंगे विधायक बनने का। सही बात है, देखना भी चाहिए, सपना बड़ा देखना चाहिए। आ, क्या बोला जाए इस पर, उनका सपना पूरा हुआ है, डुमरी से पूरा हुआ है। और लोग बता रहे हैं, ये मेरा आकलन नहीं है, लोग बता रहे हैं कि जितना सघन अभियान उन्होंने डुमरी में चलाया, जितना प्रचार प्रसार डुमरी में हुआ, उस लेवल का प्रचार प्रसार अभियान बेरमो में नहीं चला है। ठीक है, ये लोग बता रहे हैं। अब क्या कारण है ये तो जरा महतो ही बता सकते हैं कि क्या कारण है कि जहाँ पर उनको ज़्यादा मेहनत करना चाहिए था, बाहरी कैंडिडेट तो बेरमो में था, डुमरी में जिसको आपने हराया वो तो शुद्ध रूप से झारखंडी है। और कहीं ना कहीं जयराम महतो की पार्टी का सबसे मेन मुद्दा जो था वो बाहरी और भीतरी वाला ही था। तो भीतरी को हराने के लिए पूरा जी जान लगा दिया गया और बाहरी को थोड़ा ढील वहाँ पर दे दिया गया। दूसरी बात, माँ समान बता रहे हैं कि माँ समान है। जब माँ समान है, माँ है, तो माँ जहाँ से खड़ी होती है वहाँ से बेटा को खड़ा होना ज़रूरी नहीं होता है। ठीक है, आप सम्मान दे सकते थे, उस सीट को छोड़ सकते थे, टुंडी से लड़ सकते थे, ठीक है, और बहुत सारे ऑप्शंस थे। लेकिन पता नहीं क्या कारण है, जो भी कारण है, अब तो विधायक बन गए हैं, अब देखते हैं क्या क्या होता है उस क्षेत्र में और कितना काम होता है, नहीं होता है। ठीक है ना, वो तो समय बताएगा। बाकी एक बहुत बड़ा डेंट तो पड़ा है आजसू जो एक शुद्ध रूप से महतो समाज की पार्टी थी, ठीक है, बहुत हैवी डैमेज उसको हुआ है। और अगर मैं वास्तविकता की बात करूं तो आजसू को ही रिप्लेस कर पाएंगे जयराम महतो की पार्टी जो अगर है, अगर ये समय काल के अनुसार जिस प्रकार के चैलेंजेस इनके सामने आएंगे, अगर ये सारे चैलेंजेस को फेस करते हैं तो आजसू को ही रिप्लेस कर पाएंगे। और आजसू का अभी के टाइम पे क्या औकात है आप देख ही रहे हैं, एक सीट जीता है उन्होंने और बेस्ट परफॉर्मेंस एक बार हुआ था कि दस बारह सीट वो जीत गए थे, उसके बाद कभी उतनी सीटें जीत नहीं पाए। और जयराम महतो जब अगली बार चुनाव लड़ेंगे दो हज़ार उनतीस में, तो ऐसी बात नहीं है कि आजसू नहीं चुनाव लड़ेगी, आजसू भी लड़ेगी, हंड्रेड परसेंट चुनाव लड़ेगी आजसू दो हज़ार उनतीस में भी। और उस टाइम पे भी ये दोनों पार्टियां, चाहे जयराम महतो की हो चाहे आजसू हो, ये दोनों पार्टियां एक दूसरे का वोट काटेंगे और महतो वोट का बिखराव होगा, महतो वोट डिवाइड होगा और होना ही होना है। तीस हज़ार इसको मिल गया, चालीस इसको मिल गया, पचास इसको मिल जाएगा, चालीस इसको मिल जाएगा, इस तरीके से वोट डिवाइड होगा और दोनों ही पार्टी के कैंडिडेट वोट कटुआ साबित होंगे और एक से दो कैंडिडेट इनका जीतेगा। जैसे कि जे एल के एम से एक जीता, आजसू से एक जीता, सेम यही चीज़ दो हज़ार उनतीस में भी होगा, एक दो कैंडिडेट इनके जीतेंगे और बाकी हर सीट पर कांग्रेस, आरजेडी और जेएमएम को भरपूर सहायता ये लोग पहुंचा देंगे। ठीक है, ये चीज़ होना ही होना है। तो अब सारी चीज़ों पर लोग स्टडी करेंगे, सब विश्लेषण सब तो होगा ही, आप लोग भी करिएगा ही कि कितनी बड़ी गलती हो गई है। इनको दो से तीन सीटों पे ही लड़ना चाहिए था, दो से तीन सीटों, बाकी सीटों पे कैंडिडेट नहीं देना चाहिए था। अगर ये ऐसा करते तो शायद आजसू के कुछ कैंडिडेट जीत जाते और शायद आज कुछ और परिणाम होता। लेकिन अब जो है सो है, चुनाव लड़ना सबका अपना संवैधानिक अधिकार भी है। और बाकी देखिए आगे पाँच साल में क्या-क्या होता है। बातें तो बहुत अच्छी अच्छी हेमंत सोरेन जी ने बोली है, बाकी इसमें कितनी सच्चाई है और कितना ये धरातल पे उतरेगा ये तो छः महीना के अंदर सारा चीज़ पता चल जाएगा। बाकी आप क्या सोचते हैं, आप लोग भी कमेंट सेक्शन में अपनी राय दें। आप सबको दिल से जोहार।